ईश्वर का दिया कभी अल्प नहीं होता, जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता। हार को लक्ष्य से दूर ही रखना मेरे दोस्त, क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता। तो चलिए फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपना YouTube channel G K study arjit पर। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो पर भारत और मध्य प्रदेश राज्य के जो सबसे बड़ी और सबसे छोटी राष्ट्रीय राजमार्ग हैं, नेशनल हाईवे हैं, उनके बारे में जानेंगे और कौन सी पहले बड़ी हाईवे थी और कौन सी छोटी हाईवे थी और अब कौन सी बड़ी और कौन सी छोटी हो गई हैं, वो सारी नेशनल हाईवे को हम जानेंगे। और फ्रेंड्स, आपसे मेरा एक ही अनुरोध है, बस एक सेकंड का काम होगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम भारत और मध्य प्रदेश के नेशनल हाईवे को जानेंगे जो सबसे बड़ी और सबसे छोटी हैं। तो फ्रेंड्स, सभी राष्ट्रीय राजमार्ग को बनाना और उनकी रखरखाव जो है एन एच ए आई और सी पी डब्ल्यू डी करते हैं। तो friends, N H A I जो National Highway Authority of India की स्थापना की बात करें तो वो हुई थी उन्नीस सौ अट्ठासी में। और सेकंड जो है सेंट्रल हाईवे वर्क डिपार्टमेंट जो सी पी डब्ल्यू डी है, इसकी स्थापना जो है अठारह सौ चौवन में किया गया था। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे मध्य प्रदेश राज्य की। तो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नेशनल हाईवे वो है एन एच फोर्टी सिक्स है, जो ग्वालियर से बैतूल तक जाती है। और फ्रेंड्स, इसकी लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई जो है छः सौ चौंतीस किलोमीटर है। और फ्रेंड्स, इससे पहले जो है national highway N H three था जो आगरा से मुंबई जाती थी। और फ्रेंड, मध्य प्रदेश में इसकी लंबाई जो है पाँच सौ छप्पन फाइव हंड्रेड फिफ्टी सिक्स किलोमीटर है। तो फ्रेंड्स, ये सारे पॉइंट आपको याद रखना है। अब सेकंड बात करते हैं फ्रेंड्स मध्य प्रदेश की सबसे छोटी नेशनल हाईवे की। तो इसमें friend N H one hundred thirty five B B है जो रीवा ज़िले में बनाया गया है। और फ्रेंड, इससे पहले जो है मध्य प्रदेश में सबसे छोटी जो नेशनल हाईवे थी वो थी N H three hundred thirty nine B था, जो बमीठा से खजुराहो तक जाती है। और फ्रेंड्स, इसमें जो है मध्य प्रदेश में इसकी लंबाई नौ किलोमीटर है। तो फ्रेंड्स, ये सारे पॉइंट भी आपको याद रखना है, आगामी एग्जाम में आपके लिए इम्पोर्टेंट I am P point होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं हम भारत की जो सबसे बड़ी और सबसे छोटी नेशनल हाईवे है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले भारत की सबसे बड़ी नेशनल हाईवे वो है एन एच ट्वेंटी सेवन है, जो पोरबंदर गुजरात से सिलचर असम तक जाता है।
और फ्रेंड्स इसकी लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई है चार हज़ार एक सौ बारह पॉइंट छः दो किलोमीटर है। और फ्रेंड्स इससे पहले जो था सबसे लंबी वो थी एन एच चौवालीस फोर्टी फोर जो श्रीनगर से कन्याकुमारी तक जाती है। और फ्रेंड इसकी लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई भारत में थी तीन हज़ार सात सौ पैंतालीस किलोमीटर था। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये सारे पॉइंट आपको याद रखना है। दूसरा हम बात करते हैं भारत की सबसे छोटी National Highway की। तो friends N H three hundred twenty seven B है जो पश्चिम बंगाल से नेपाल की सीमा तक जाती है। और फ्रेंड इसकी लंबाई वन पॉइंट टू किलोमीटर है। और फ्रेंड इससे पहले जो है भारत में सबसे छोटी जो National Highway थी वो वो थी फोर्टी सेवन ए जो एर्नाकुलम को कोच्चि से जोड़ती थी। तो फ्रेंड इस तरीके से सारे जो पॉइंट हैं इनको आपको याद रखना है, इनको नोट कर लेना है। और फ्रेंड्स हाईवे से रिलेटेड जो क्वेश्चन एग्जाम में इन्हीं से ज़्यादातर पूछे जाते हैं, तो इनको आपको याद रखना है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट पॉइंट के साथ।